इकतीस मई को देश में lockdown फोर की सीमा खत्म होने वाली है, लेकिन इसी बीच अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि lockdown 5 की घोषणा हो सकती है और कुछ नियम और कायदों के साथ नया lockdown एक बार फिर से लागू किया जाएगा। वहीं मीडिया रिपोर्ट में कहा गया है कि lockdown कुछ और ढील के साथ 15 जून तक बढ़ाया जा सकता है। 25 मार्च को देश में पहला lockdown लगाया गया था। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 21 दिनों का वक्त कोरोना वायरस से निपटने के लिए मांगा था, लेकिन ये टाइम बढ़ता गया और लगभग दो महीने से ज़्यादा हो गया है देश में lockdown को चलते हुए। और अब lockdown फोर के बाद lockdown 5 की उम्मीद लगाई जा रही है। इकतीस मई को पीएम नरेंद्र मोदी मन की बात करेंगे। उम्मीद की जा रही है कि रेडियो प्रोग्राम में पीएम lockdown 5.0 पर भी बोल सकते हैं। कुछ सूत्रों के हवाले से खबर है कि पीएम इस कार्यक्रम में देश के अधिकांश हिस्सों में प्रतिबंधों में ढील देने की घोषणा कर सकते हैं। आपको बता दें कि lockdown 5 में मुख्य तौर पर 11 शहरों पर फोकस होगा। इनमें दिल्ली, मुंबई, बेंगलुरु, पुणे, ठाणे, इंदौर, चेन्नई, अहमदाबाद, जयपुर, सूरत और कोलकाता है। इन शहरों में सत्तर फीसदी से अधिक कोरोना केस हैं। केवल पाँच शहर अहमदाबाद, दिल्ली, पुणे, कोलकाता, मुंबई में ही साठ फीसदी केस है। Lockdown 5 में दी जाने वाली छूट पर कयास लगाए जा रहे हैं कि धार्मिक स्थलों को खोलने की अनुमति दी जाएगी, लेकिन कुछ नियम भी लागू किए जाएंगे, जैसे कि इन जगहों पर कोई आयोजन आयोजित करने की अनुमति नहीं होगी। साथ ही ये भी कहा जा रहा है कि कंटेनमेंट एरिया को छोड़कर बाकी इलाकों में सलून, पार्लर जैसी चीज़ें खोलने की इजाज़त दी जाएगी, कुछ नियम व शर्तों के साथ। Lockdown के इस चरण में किसी स्कूल, कॉलेज को खोलने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। साथ ही मॉल और मल्टीप्लेक्स को भी बंद रखा जा सकता है। शादी और अंतिम संस्कार में कुछ और लोगों को शामिल होने की छूट दी जा सकती है। इस तरह की खबरें सामने आने के बाद गृह मंत्रालय की ओर से बयान आया और कहा गया कि इस तरह की सारी बातें केवल कयास है, इस तरह की खबरें बेबुनियाद है। इस तरह की अटकलों को गृह मंत्रालय के साथ जोड़ना उचित नहीं है। अब lockdown 5 की घोषणा कब होती है, इसमें किस तरह के नियम कायदे लागू होते हैं, किन चीज़ों में छूट दी जा सकती है, ये तो इकतीस मई को ही पता पड़ेगा। इसके लिए केंद्र सरकार ने सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों से सुझाव मांगे हैं। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.